Hello everyone, welcome to PCB BABA channel. आज हम देख रहे हैं इस वीडियो में word power made easy session part 7। यहाँ पर फ्रेंड्स रेड कलर में जितने भी आपको वर्ड्स दिखाई दे रहे हैं, ये वर्ड्स के बारे में word power made easy के सेशन 1 part 7 में बताया गया है। तो यहाँ पर हम उसको देखने वाले हैं। पहला है फ्रेंड्स इगोइस्ट। इगोइस्ट का मतलब क्या होता है? इगोइस्ट का अर्थ होता है स्वार्थी। वह व्यक्ति जिसके सामने अगर कोई काम आए तो वह यह सोचता है कि मेरा उसमें फ़ायदा क्या है। तो ऐसे स्वार्थी, लालची तथा दूसरों के प्रति कठोर और निर्मम व्यक्ति जो दूसरे के फीलिंग ना रखे, दूसरों के फीलिंग का सम्मान न करे, ऐसे व्यक्ति को इगोइस्ट कहते हैं। इगोइस्ट को शुद्ध हिंदी में कहें तो स्वार्थी। तो यहाँ पर यही लिखा है, बिलीव्स इन सेल्फ एडवांसमेंट। दूसरा बात इगोटिस्ट। इगोटिस्ट के बारे में समझाने के बाद मैं डिफरेंस बताऊंगा इगोइस्ट और इगोटिस्ट के बीच में। तो इगोटिस्ट, इगोटिस्ट होता है अहंकारी, कॉन्साइटेड। वह व्यक्ति जो शेख चिल्ली या घमंडी, जो दूसरों को अपना घमंड दिखाता है और दूसरों को नीचा या अपने से छोटा महसूस कराता है, ऐसे आदमी को, या फिर ऐसा आदमी जिसके जीभ पर सिर्फ एक ही चीज़ लगा रहता है या फिर एक ही चीज़ उसकी जीभ रटती रहती है, मैं, मैं और मैं। वह अपने बच्चों की तारीफ़ करेगा, अपने द्वारा बनाए गए प्रॉपर्टीज़ की तारीफ़ करेगा, मतलब कि मैंने ये किया, मैंने वो किया, वगैरह वगैरह। ऐसे व्यक्ति को कहते हैं इगोटिस्ट। इगोटिस्ट मीन्स अहंकारी, कॉन्साइटेड। अब डिफरेंस इगोइस्ट और इगोटिस्ट के बीच में। इगोइस्ट का मतलब क्या होता है? इगोइस्ट का मतलब होता है कि सेल्फिश पर्सन, सिर्फ और सिर्फ अपने बारे में सोचने वाला, सिर्फ और सिर्फ अपने बारे में सोचने वाला। और इगोटिस्ट का मतलब self centred person. Egoist selfish person, और जो इगोटिस्ट है वो क्या है? सेल्फ सेंटर्ड पर्सन है। मतलब अपने वो क्या करेगा, सिर्फ अपनी बड़ाई करेगा, आत्म अहंकारी। तो इगोटिस्ट के बारे में पहले जान लेते हैं। इगोटिस्ट और इगोइस्ट के बीच में डिफरेंस बता रहा हूँ। इगोटिस्ट पर्सन वह होता है जो मैं, केवल मैं अपनी उपलब्धि के बारे में ही हर जगह बोलता है, खाली मैं, मैंने ये किया, मैंने वो किया, मैंने, मैं यह, मैं वह, ई टी सी यही। और इगोइस्ट स्वार्थी। इगोइस्ट पर्सन हमेशा ये सोचता रहेगा कि वह सभी लोगों से वीआईपी है और सबसे बेटर है और सभी कामों में सिर्फ अपना भला सोचेगा। तो that is egoist and egotist. And मैंने आपको ये भी बताया कि इगोटिस्ट और इगोइस्ट में डिफरेंस क्या है। ओके फ्रेंड्स, आगे चलते हैं। तीसरा अल्ट्रुइस्ट। अल्ट्रुइस्ट का मतलब क्या होता है? ऐसे व्यक्ति जो निस्वार्थ भावना से अपने बारे में बगैर सोचे दूसरों का कल्याण करता रहता है, उसे कहते हैं friends altruist. Is interested in the welfare of others, that is called altruist. Next friend introvert. Introvert का अर्थ होता है फ्रेंड्स अंतर्मुखी, शांत और शर्मीला व्यक्ति जो लोगों के साथ रहने के बजाय अकेला रहना ज़्यादा पसंद करता है, उसे कहते हैं इंट्रोवर्ट। इंट्रोवर्ट को हिंदी में कहते हैं अंतर्मुखी। टर्न थॉट्स इनवर्ड्स।
अब बात करते हैं एक्सट्रोवर्ट्स। एक्सट्रोवर्ट्स मीन्स होता है फ्रेंड्स बहिर्मुखी। बहिर्मुखी का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स? बहिर्मुखी का मतलब यह होता है कि ऐसा व्यक्ति जो आत्मविश्वास, कॉन्फिडेंट हो और एनर्जी से भरा हो, और वह व्यक्ति जिसे अकेलेपन के बजाय साथियों के बीच में रहना अधिक पसंद रहता है, उसे कहते हैं friends extrovert. Turn thoughts outwards. अब बात करते हैं एम्बीवर्ट। एम्बीवर्ट पर्सन कौन होता है? एम्बीवर्ट पर्सन वह होता है जो एक्सट्रोवर्ट भी हो और इंट्रोवर्ट भी हो, अंतर्मुखी भी हो और बहिर्मुखी भी हो, दोनों हो, उसे कहते हैं फ्रेंड्स एम्बीवर्ट। तो आप फ्रेंड्स सोचिए, आप इंट्रोवर्ट है, एक्सट्रोवर्ट है या एम्बीवर्ट है। अब आगे चलते हैं मिसएंथ्रोप की ओर। मिसएंथ्रोप का मतलब क्या होता है? मिसएंथ्रोप उसे कहते हैं जो मनुष्यों से घृणा करता है, जो क्या करता है? मनुष्यों से घृणा करता है। माइजोगाइनिस्ट, माइजोगाइनिस्ट उसे कहते हैं जो औरतों से घृणा करता है। माइजोएंड्रिस्ट उसे कहते हैं जो पुरुषों से, मनुष्यों पुरुषों से मतलब मर्दों से घृणा करता है। माइजोगेमिस्ट, माइजोगेमिस्ट उसे कहते हैं जो शादी से घृणा करता है, शादी से नफरत रहेगा, शादी नहीं करेगा, शादी उसको आ, मतलब कि उसको बकवास लगती है। एसेटिक, एसेटिक मतलब होता है फ्रेंड्स संन्यासी, जो संसार के भौतिक सुखों को छोड़कर आध्यात्मिक की ओर आगे बढ़ता है और अपनी लाइफ ऑस्टियर, ऑस्टियर टाइप जीता है, अति साधारण और सरल तरीके से, उसे कहते हैं friends ascetic. Does not pursue pleasure of the flesh, that is called ascetic. तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये रहा आपके सामने वर्ड्स जिसके बारे में मैंने आप लोग को बतलाया। अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स क्वेश्चन है जिसका आंसर यहाँ पर इसके आगे दिया हुआ है। आप क्वेश्चन के बारे में मैं आपको फटाफट बता दूं फ्रेंड्स, उसके बाद मैं आंसर भी दिखा दूंगा। आप इसका स्क्रीनशॉट लेके पहले आप खुद से या फिर पॉज करके आप इसको खुद से करने की कोशिश करें। पहला देखते हैं क्या लिखा है, who lives a lonely austere life, जो अपनी लाइफ अकेले और अति साधारण तरह सरल जीवन तरीके से जीता है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं एसेटिक, संन्यासी। दूसरा क्या लिखा है, whose interest are turn outwards, जो बहिर्मुखी हो उसे क्या कहते हैं friends? Extrovert. Who is supreme, who is supremely selfish, जो क्या हो, स्वार्थी हो, उसे क्या कहते हैं friends? Egoist. Who hates people, जो क्या करता है, मनुष्यों से, सभी मनुष्य जाति से नफरत करता है, उसे क्या कहते हैं? मिसएंथ्रोप कहते हैं friends. Whose interest are turn both inwards and outwards, वह व्यक्ति जो अंतर्मुखी भी हो बहिर्मुखी भी हो, उसे क्या कहते हैं friends? Ambivert. Who is incredibly conceited, जो अहंकारी हो, उसे क्या कहते हैं फ्रेंड्स? ईगोटिस्ट। क्या कहते हैं friends? Egotist. Who is more interested in the welfare of other than in his own, इसका मतलब क्या होता है? वह व्यक्ति जो क्या करता है, जिसको अपने बारे में न सोच के दूसरों के कल्याण के बारे में सोचता है, उसे क्या कहते हैं फ्रेंड्स? ऑल्ट्रुइस्ट कहते हैं। क्या कहते हैं फ्रेंड्स? ऑल्ट्रुइस्ट। अब इसके बाद क्या लिखा है, who hates women, वह कौन है जो औरतों से नफरत करता है, उसे कहते हैं माइजोगाइनिस्ट। Who hates man, वह जो पुरुषों से नफरत करता है उसे कहते हैं misandrist. Who interest and turn inwards, यहाँ पे क्या होता है, जो क्या करता है, अकेले रहना पसंद करता है लोगों के साथ के बजाय, उसे कहते हैं फ्रेंड्स इंट्रोवर्ट। और यहाँ पे लिखा है who hates marriage, जो शादी से नफरत करता है उसे क्या कहते हैं? माइजोगैमिस्ट कहते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये सेशन खत्म होता है। आशा करता हूँ कि आपको ये लेक्चर पसंद आया हो। अगर ये लेक्चर आपको पसंद आता है तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें तथा मुझे मोटिवेट भी करें। Thank you. मिलते हैं आगे लेक्चर में और भी बहुत सारे इंफॉर्मेशन के साथ में। तब तक के लिए खुश रहें, गुड बाय।